वेलकम बैक तो मैं चानल एजी लार्निंग 100% तो स्टूडेंट आज मैं पार्ट टू मैथेमेटिक्स का वर्कबुक का क्वेशन अंसे आपके लिए मीनस जो भी वर्कबुक के सलूशन्स है वो लेकर आ गई हूं मैट्स के तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट टू इंट् कर दिया हुआ था आपको यहाँ पर लिखना है आंसर काउंट 10 काउंट यूनिट्स एंड राइट करेक्ट नंबर्स इन इच बॉक्स देखिए कितना टैंस स्टूडेंट मैंने आपको बताया था वन का जो ग्रूपी होगा ग्रूप में हमेशा 10 होते हैं तो वन को आपको एसे काउंट नहीं करने उसके एक एक बीट्स को कि 1,2,3,4,5,6,7,9,10 ऐसे काउंटिंग नहीं करने हैं वन ग्रूप है तो मिन्स वन जो बीट्स है यह पूरा हमारा वन स्ट्रिंग का जो बीट्स है वो 10 ही होता है तो हम उसको 10 ही पढ़ेंगे ओके 1,10,2,10 तो 2,10 हो गय है 21 देखिए 21 इसे हमें spelling में भी पहले numbers में लिखना है 2,10,1 units अब इसे ही spelling में भी लिखना है means words में 2,10,1 units और फिर in words में लिखना है 21 spelling उसकी और फिर in figure में लिखना है number 21 so second है 2,10,2 units देखिए 2,10,2 units फिर उसे words में लिख देंगे 2,10,2 units और फिर उसको spelling लिख देंगे उसकी 22 की ओके और फिर यहां पे numbers 22 लिख देंगे ऐसे ही 23 है 2,10,3 units ओके so 2,10,3 units 2,10,3 units so 23 the number is 23 2,10,1,2,3,4 units so 2,10,4 units 24 2,10,1,2,3,4,5 units so 2,10,5 units मिल के 25 हो जाएंगे 2,10,1,2,3,4,5,6 units so 2,10,6 units मिल के 26 हो जाएंगे 2,10,1,2,3,4,5,6,7 so 2,10,7 units मिल के 27 2,10,1,2,3,4,5,6,7,8 2,10,8 units मिल के 28 2,10,1,2,3,4,5,6,7,8,9 2,10,9 unit मिल के 29 फिर यहां पे हो जाएंगे पूरे 3 हमारे 10s complete हो जाएंगे so 1,10,2,10,3 10s और unit में कुछ भी नहीं है means 0 फिर 3 10s और 0 unit मिल के बन जाते हैं हमारे number 30 ओके so यहां पे यह complete होता है 21 से 30 तक हमारा 10s unit अब missing numbers चली देख लेते हैं यहां पे 21 दिया है 24 29 तो इसमें इसको हम serial order में fill करेंगे like 21,22,23,24,25,26,27,28,29,30 write the correct number in each box 2 10s 5 units मिल के बनते हैं 25 2 10s 6 units 26 2 10s 8 units 28 2 10s 3 units 23 okay student तो यहां पे 21 से 30 तक हमारा जो है वो complete हो चुका है चली आगे बढ़ते हैं introduction and writing of 31 to 40 तो यहां पे 31 से 40 तक है दिखिए 3 10s 1 unit 31 3 10s 2 units 3 10s 2 units मिल के 32 होते हैं 3 10s 1 2 3 units मिल के 33 3 10s 1 2 3 4 units 34 3 10s 1 2 3 4 5 units मिल के 35 3 10s 1 2 3 4 5 6 units मिल के 36 3 10s 1 2 3 4 5 6 7 units मिल के 37 3 10s, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 units मिलके 38 3 10s, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 units मिलके 39 1, 2, 3, 4 10s और फिर यहाँ पर कुछ भी units नहीं है 0, 4 10s और 0 units मिलके बनते हैं हमारे 40 तो same आपको यहाँ पर number में फिर यहाँ पर उसकी spelling फिर spelling फिर number तो यहाँ पर 10s units की spelling और फिर जो number बनता है उसकी spelling और फिर उसको figure में यानि की numbers में लेखेंगे ओके So write the missing numbers 31 to 40 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 तो यहाँ पर student 31 to 40 complete हो चुका है अब एक last हम 41 से 50 तक कर लेंगे और फिर next वीडियो में में उसके आगे जो 31 से 50 तक कर रिवीजन कुरिशन अंसा से बोका राऊंगी तो यह last हम देख लेते हैं introduction and writing 41 to 50 तो चलिए 41 बोला है means 4 tenths और 1 unit देखिए 1, 2, 3, 4, 4 tenths और 1 unit 4 tenths 1 unit, 4 tenths 1 unit, 41 बन जाएंगो 41 figure में भी लिख देंगे 1, 2, 3, 4 tenths 2 units देखिए 4 tenths 2 units मिलके 42 होते हैं फिर है 4 tenths 1, 2, 3 units मिलके 43 यहाँ पर सारे 4 tenths ही होगे student क्योंकि यह last में बस हमारा जो 9 की बार 10 complete होगे तो 50 means 5 tenths होजाएंगे यहाँ पर देखिए 4 tenths 3 units, 4 tenths, 4 units, 4 tenths, 5 units, 4 tenths, 6 units, 4 tenths, 7 units, 4 tenths, 8 units, 4 tenths, 9 units फिर 9 जब एक और add होजाएगा bits तो 10 बन देखिए ऐसा हमारा grouping होजाएगा 10s बन जाएगा तो 1, 2, 3, 4, 5, 10s ओके और 0 units मिलके 50 हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 यहाँ पर serial order complete कर लेते हैं missing numbers जो है 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 तो student यहाँ पर मैंने 41 पूरे 50 तक जो है आपको 10s ओन यूनिट्स यहाँ तक बता दिये हैं तो आप भी अपने workbook को complete कीजिए I hope आपको समझ में आ गया होगा So, यहाँ पर मैं वीडियो एंड करती हूँ, मिलती हूँ, नेक्स वीडियो में आप लों के साथ सब तक के लिए, बाबाए